और बड़ी खबर अमेरिका से, अमेरिका की खुफिया एजेंसियों ने चेतावनी दी है कि अगले 48 घंटों के अंदर रूस यूक्रेन पर हमला कर सकता है, जिसके बाद अमेरिका ने यूक्रेन में अपना दूतावास खाली करने और अपने नागरिकों को तुरंत यूक्रेन छोड़ने के लिए एडवाइजरी भी जारी कर दी। इससे पहले अमेरिका के राष्ट्रपति joe biden खुलकर कह चुके हैं कि रूस के यूक्रेन पर हमले का मतलब होगा विश्व युद्ध की शुरुआत। और दुनिया को डरा देने वाली इस हलचल के बीच अमेरिका के खुफिया विभाग को सैटेलाइट से मिली तस्वीरों से पता चला है कि रूस की सेना तीनों ओर से यूक्रेन को घेर चुकी है। संदीप बोल इस वक्त मेरे साथ मेरे सहयोगी मौजूद है। संदीप, और क्या कुछ अपडेट इस पूरे मामले को लेकर?
रितिका, जिस तरीके के हालात बने हुए हैं उससे तो साफ लग रहा है कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में जो तनाव है वो पूरी तरीके से युद्ध का रूप ले ले और यही इसी तरीके का जो एक आशंका है वो दुनिया के तमाम देशों को भी है। लिहाजा अब जो है ये बात साफ हो रही है कि राष्ट्रपति बाइडन और Vladimir Putin जो है रूस के राष्ट्रपति, वो लोग आपस में बात करना चाहेंगे और शनिवार को बातचीत भी होगी। लेकिन जिस तरीके से रूस ने यूक्रेन के चारों तरफ, तीनों तरफ से जिस तरीके से उसने सैन्य अभ्यास करना शुरू किया है, उसने इस बात की आशंका जता दी है कि हो सकता है कि बहुत ही जल्द रूस जो है यूक्रेन पर हमला कर दे।
तो एक दो दिनों के अंदर तीसरा विश्व युद्ध छिड़ सकता है, क्योंकि इस बार अमेरिका ने खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कह दिया है कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन किसी भी वक्त यूक्रेन पर हमले का आदेश दे सकते हैं। और अमेरिका के राष्ट्रपति joe biden पहले ही कह चुके हैं कि अगर यह हमला हुआ तो तीसरा विश्व युद्ध छिड़ जाएगा।
और अब अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने आशंका जता दी कि अगले दो दिनों में यूक्रेन पर रूस की सेना के हमले शुरू हो सकते हैं, जिसका मतलब होगा तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत। क्योंकि अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन पहले ही दावा कर चुके हैं कि रूस के यूक्रेन पर धावा बोलने का मतलब होगा विश्व युद्ध।
We continue to, to see signs of Russian escalation. We are in the window when an invasion could begin at any time.
यही नहीं, अमेरिका ने आशंका जताई कि युद्ध छिड़ा तो हालात इतने बदतर हो जाएंगे कि उसके लिए वहां फंसे अपने नागरिकों को बचाना मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए उसने यूक्रेन में अपना दूतावास खाली करने की भी तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि उसे डर है कि एक बार युद्ध शुरू होने पर हवाई, रेल या सड़क मार्ग के जरिए वहां पहुंचना नामुमकिन हो जाएगा।
If a Russian attack on Ukraine proceeds, it is likely to begin with aerial bombing and missile attacks.
अमेरिकी सरकार के इन बयानों ने पूरी दुनिया में खलबली मचा दी है। बयानों से साफ है कि अमेरिका को लग चुका है कि तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत अब बेहद करीब आ चुकी है। यही वजह है कि उसने और कई दूसरे देशों ने अपने नागरिकों को तुरंत यूक्रेन छोड़ने की चेतावनी दे डाली है,
क्योंकि अमेरिका की खुफिया एजेंसियों को सैटेलाइट से मिली तस्वीरों से भी पता चला है कि रूस की सेना यूक्रेन को तीनों ओर से घेर चुकी है।
और बेलारूस में यूक्रेन की सीमा के पास उसकी सेना ने युद्ध का अभ्यास भी तेज कर दिया, जिसकी तस्वीरें खुद रूस के रक्षा मंत्रालय ने जारी की, जिनमें रूस के दर्जनों टैंक फर्राटा भरते हुए बेलारूस के साथ चल रही जॉइंट मिलिट्री ड्रिल के लिए जाते दिखे। और जब इन टैंकों ने गोले बरसाने शुरू किए तो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गूंज उठा।
एक और टैंकों से गोले बरसते दिखाई दिए तो दूसरी ओर उनकी आड़ में रूस के सैनिक भी ताबड़तोड़ फायरिंग करते नजर आए। रूस के इस शक्ति प्रदर्शन के दौरान कुछ सैनिक रस्सी की मदद से हेलीकॉप्टर से उतरने का अभ्यास भी करते दिखे।
और रूसी सैनिकों के यूक्रेन बॉर्डर को घेरने की खबर से दुनिया में हलचल तेज हो गई है, क्योंकि दावा किया गया है कि यूक्रेन की सीमाओं पर रूस अपने एक लाख से ज्यादा सैनिक तैनात कर चुका है। खबर है कि किसी भी वक्त हमले के लिए तैयार रूस की सेना यूक्रेन की सीमा के पास साढ़े पांच सौ से ज्यादा टेंट भी लगा चुकी है। यही नहीं, ये भी खबर है कि यूक्रेन की सीमा से लगे समंदर में रूस की नौसेना ने भी अभ्यास शुरू कर दिया है, जिसके बाद पूरी दुनिया की चिंता बढ़ चुकी है। और खबर है कि इस तनाव को कम करने के लिए अमेरिका के राष्ट्रपति एक बार फिर पुतिन से फोन पर बात कर सकते हैं। सौ बात की एक बात यह है कि बेलारूस में जहां पर रूस की सेनाएं यूक्रेन बॉर्डर के पास डटी हुई हैं, वहां से यूक्रेन की राजधानी महज 75 किलोमीटर की दूरी पर है और इसीलिए यूक्रेन पर रूस के हमले की आशंकाओं के बीच अमेरिका ने 3000 और सैनिक पोलैंड भेज दिए हैं और नाटो को यह भरोसा दिया है कि युद्ध शुरू होने पर वो उनके साथ है।